काईली सुस्क्राइब दे चैनल एंड हिट बेल आइकन तो गेट रेवलर अपडेट्स थैंक यू हेलो एब्रीवन ओलाइन जी के ग्लास इवं कांड मेंटी स्कूल के यूटूब चैनल में आप सभी बच्छों का स्वागत है आज हम ग्लास पॉर्थ की जी के ग्यान सरोवर भुक का अध्यन करेंगे जिसका प्रत्वम अध्याए है विचित्र जन्तू ठीक है विचित्र जन्तू मतलब कि इस प्रत्वे पर बहुत सारे ऐसे जन्तू है जो हमको बहुत ही बहुत ही मुस्किलों से बहुत ही कि मतलब कम प्रजाते दिखाई मिलती है या दिखाई परती है ठीक है आज हम उनके बारे में जानेंगे ठीक है पहला है इस जन्तू के गालों पर रोवेदार धारियां उबरी हुई होती है तथा गालों के नीचे थैली जैसी रचनाय पाई जाती है जिनें यहां भोजन को भंडारित करने के लिए प्रयोग करता है ठीक है तो यह कौन सा जन्तू है यह देखिए गिलहरी फिस सेकेंड है एक इस्तंधारी जो बच्चो को जन्म देने के बजाए अंडी देता है वो कौन सा जन्वर है बतक चोचा चीटी खोर ठीक है यह रहा थार्ट नमबर है यह वन पॉइंट फाइब ग्राम वजन का कुछ सेमी लंबा सबसे छोटा इस्तंधारी है तो यह रहा है एक टू सकैंस रो ठीक है बच्चो यह देखिए चित्रेस का फिर फोर नमबर है यह सबसे बड़ा क्रतंक है यह जली जन्तू है जो अपने पैने दातों का प्रयोग ब्रच्चो को कुतरने के लिए करता है जिसका उप्योग नदियों के बान बनाने में किया आता है वो कौन सा जन्तू है उद बिलाओ यह देखिए इसका चित्र यह है यह सबसे बड़ी बिल्ली है जिसका सिर बड़ा तथा लंबाई 2.5 मीटर तक होती ह है इसकी पूँच एक मीटर और लंबी हो सकती है यह इसका आंसर जो है पाक शिक्स नमबार यहां तीछन द्रश्टी वाला जन्तू है तथा यह पेड़ पर आसानी से चड़ सकता है यह बिल्ली परिवार का सदस्य है मार के ठीक है यह है जान्तू है नमबर सेगं यह लिकीली आंखो वाला राती चर जन्तू है इसके घने मुलायम रोवे तथा गुच्छेदार पूंच होती है कौन सा जन्तू है लीमर लीमर मतलब बंदर जैसा जन्तू नमबर एट इसके कंदों पर सफेद रोवेदार रोवे पा जाते हैं तथा यह भूरे रंग का रीच ह है उसे कहते हैं ग्रीचली तीक है थैंक यू